हेलो दोस्तों, आप सबका अपना CLASSES में स्वागत है। आज हम आपको बताने वाले हैं Notice Writing कि Notice कैसे लिखा जाता है। बहुत ही इजी है। चलिए देखते हैं क्वेश्चन क्या है कि यू आर संजीव या Radhika, head girl boy X Y Z convent school, your school is going to organise an inter school singing competition, write a notice for your school notice board inviting names of all the interested students. या इंटर स्कूल सिंगिंग कंपटीशन जो कि होने जा रहा है, इसके ऊपर आपको एक Notice लिखना है जो आप स्कूल के Notice बोर्ड पे चिपका सको। तो Notice बोर्ड पे किस प्रकार से आप Notice लिखोगे, तो सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज़ ये कि आप जो टॉपिक है उसको आप लिख लोगे, जैसे X Y Z convent school. Just उसके नीचे क्या लिखेंगे आप, Notice लिखेंगे। और हमेशा याद रखिएगा कि ये जो होना चाहिए वो कैपिटल लेटर में होना चाहिए। किस में होना चाहिए? कैपिटल लेटर में होना चाहिए। दूसरा चीज़, आपको डेट लिखना है राइट हैंड साइड में। कहाँ पे? राइट हैंड साइड में आपको डेट लिख लेना है। अब डेट कौन सा होगा, तो डेट जिस दिन आप लिख रहे हैं, ठीक है, वही डेट रहेगा आपका। और उसके नीचे जस्ट इस जो Notice दिया रहेगा इसमें से आपको एक टाइटल ढूंढना है, कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, बस इसी में से आपको एक टाइटल ढूंढ लेना है। तो इसमें टाइटल यही है कि इंटर स्कूल सिंगिंग कंपटीशन है, यही है ना। तो चलिए हम हमने, हमने क्या कर लिया कि यहाँ पे हमने अपना एक टाइटल लिख लिया कि इंटर स्कूल सिंगिंग कंपटीशन, और ये भी कैपिटल लेटर में होना चाहिए। इतने नंबर का आपका दो नंबर मिल जाएगा, टोटल आपका चार नंबर का होता है, तो दो नंबर तो आपका इसका मिल जाएगा। अगला है कि अब आपका बॉडी लिखना है, यानी बॉडी के बॉडी का मतलब ये हुआ कि आपको इससे रिलेटेड चीज़ें लिखना है। तो इसमें भी आपको कैसे स्टार्ट करना है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यही होता है कि हम स्टार्ट कैसे करें। तो स्टार्ट करने के लिए देखिए क्या लिखा है, notice is hereby given that, ये आपका स्टार्टिंग पॉइंट है। ये जो है कि notice is hereby given that, चाहे आप इससे स्टार्ट कीजिए या इस वाले से स्टार्ट कीजिए। This is to inform all the students our school is going to organise an inter state school singing competition on Feb twenty six February. अब किस दिन हो रहा है, मंडे को, हमने मंडे लिख लिया। In school auditorium the programme will start at ten A M in the morning and will last till four P M.
Interested students may contact the undersigned for further information, Sanjeev head boy. यहाँ पे लड़का है तो अपना नाम लिखेगा, ठीक है, लड़की है तो अपना नाम लिखेगी और हेड गर्ल लिखेगी। यानी notice is here by, यानी notice यहाँ पे इसलिए है कि सभी स्टूडेंट को यहाँ से लिख देते हैं कि this is inform all the students, यानी सभी स्टूडेंट को इन्फॉर्म किया जाता है कि our school is going to organise, कि हम एक कंपटीशन ऑर्गेनाइज करने जा रहा है जो कि इंटर स्टेट स्कूल है, यानी उसमें सिर्फ इंटर स्कूल के बच्चे ही पार्टिसिपेट करेंगे ऑन 26 फरवरी। अभी बताइए क्या हमने यहाँ पे जो डेट लिखा है वही डेट यहाँ पे भी रहेगा? बिल्कुल नहीं, क्योंकि ये तो हम उस दिन लिख रहे हैं और कंपटीशन होता है दो चार दिन के बाद, तो इसलिए यहाँ पे क्या आएगा, कोई सा भी डेट होगा लेकिन दिन ज़्यादा का होना चाहिए। अगर आज लिख रहे हो तो दो चार दिन को दो चार दिन छोड़कर आप डेट लिखोगे, और जिस दिन होगा मंडे का है तो मंडे लिख दोगे। इन द स्कूल ऑडिटोरियम, हमने एक प्लेस दे दिया कहाँ पे होगा, तो स्कूल ऑडिटोरियम में होगा। और प्रोग्राम विल स्टार्ट, और प्रोग्राम जो है वो कब से स्टार्ट होगा, तो प्रोग्राम जो है वो स्टार्ट होगा टेन ए एम से और चलेगा कब तक, तो ये चलेगा आपका फोर पी एम तक, ठीक है। मॉर्निंग में स्टार्ट होगा, मॉर्निंग टेन ए एम से स्टार्ट होगा और चलेगा कब तक, दस पी एम तक, सॉरी फोर पी एम तक चलेगा। अब इंटरेस्टेड स्टूडेंट्स मे कंटेक्ट, यानी जो इंटरेस्टेड स्टूडेंट हैं वो कंटेक्ट करें अनसाइंड द फॉर फर्दर इंफॉर्मेशन, यानी कुछ और इंफॉर्मेशन आपको चाहिए तो उसके लिए आप किससे कंटेक्ट करोगे, तो संजीव से कंटेक्ट करोगे, जो कि क्या है, हेड बॉय है। और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि आप इसको जो भी आप notice लिखोगे वो किस में होना चाहिए, तो एक रेक्टेंगुलर शीट में होना चाहिए, जिसको आप कैसे लिखोगे तो हम बता दें आपको। देखिए इसको आप क्या करोगे, इसको आप एक रेक्टेंगुलर शीट पेन से अच्छे तरीके से आप इसको बना लोगे। ये हो गया आपका notice, ठीक है। तो ये लाइन जरूर आप खींचना, ये जो लाइन दिखाई दे रहा है आपको ये लाइन जरूर खींचना, स्केल से आप खींच लीजिएगा, क्योंकि अगर ये आप नहीं खींचते हैं तो आपके नंबर्स कट जाएंगे। चलिए कुछ और देखते हैं। नेक्स्ट है कि you are the Pooja और Ravi head girl boy of ABC school, your school is going to publish its annual magazine next month. Write a notice for your school notice board inviting name of all the interested student. यानी आपका जो स्कूल है, आप हेड गर्ल या बॉय हैं, पूजा और रवि नाम है, और आपको क्या करना है कि एक notice लिखना है notice बोर्ड पे, किस लिए कि एनुअल मैगजीन में आपका स्कूल पब्लिश करने जा रहा है, तो उसके लिए आपको बच्चों को इनविटेशन देना है, इनवाइट करना है कि जो भी इंटरेस्टेड स्टूडेंट है उसमें पार्टिसिपेट कर लें।
चलिए सेम एज इट जैसे हमने हमने आपको बताया था। सबसे पहले क्या है, एबीसी स्कूल कैपिटल लेटर से लिख लिया। जस्ट उसके नीचे क्या रहेगा, Notice कैपिटल लेटर से। जस्ट राइट हैंड में क्या रहेगा, डेट रहेगा। आज लिख रहे हैं तो आज का डेट है, यहाँ पे लिखा हुआ है। उसके बाद से क्या होगा, अब इसमें से हम एक टाइटल ढूंढते हैं। तो किस चीज़ के लिए टाइटल है, तो कॉल फॉर सबमिशन, ठीक है, कॉल फॉर सबमिशन। अब स्टार्ट करते हैं। तो किस तरह से स्टार्ट करेंगे, जो कि हमने आपको बताया था कि notice is hereby given that our school is going to publish its annual magazine on 26 February Monday. On the event, the event will take place in school auditorium. All interested students can email at xyz at the rate gmail dot com. You can take any topic of your choice. For further information, contact the understand नहीं होगा यहाँ पे, यहाँ पे होगा अंडरसाइन, ठीक है। तो कंटेक्ट द अंडरसाइन बाय, तो कब तक आपको कंटेक्ट करना है, तो ट्वेंटी फिफ्थ फरवरी टू थाउजेंड फोर्टीन, यानी ट्वेंटी फिफ्थ तक आपको कंटेक्ट करना है, क्योंकि आपका जो है वो ट्वेंटी सिक्स फरवरी को आपका क्या है, कंपटीशन है। अगर लड़का है तो हेड बॉय लिखेगा और लड़की है तो हेड गर्ल लिखेगी। यानी ये पूजा है वो क्या कर रही है, हेड गर्ल है। तो आप इससे कांटेक्ट कर सकते हैं कब तक, ट्वेंटी फिफ्थ फरवरी तक। तो ये रहा आपका Notice. आशा करता हूँ कि आपको बस बहुत ही अच्छे से समझ में आ गया होगा। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ इसका यही है कि आप इसको क्या करोगे, इसको रेक्टेंगुलर शीट में कर लोगे। थोड़ा सा और अच्छे से कर देते हैं, इसको रेक्टेंगुलर शीट में होना चाहिए ताकि ये अच्छा दिखे, एक Notice की तरह दिखे। तो आशा करता हूँ आपको मेरे द्वारा बताए गए जो Notice है वो आपको समझ में आया होगा। यदि आपको अच्छा वीडियो अच्छा।